नमस्कार, आप देख रहे हैं YouTube channel education portal Krishna और मैं हूं कृष्णानंद सिंह। पिछले दिनों से बिहार शिक्षक नियोजन के लिए जो काउंसलिंग की प्रक्रिया है वह चल रही है। सभी अभ्यर्थी यानी कि सभी कैंडिडेट्स के जुबान पे रोस्टर और मेधा अंक और उसका जो लिस्ट है उसकी भी चर्चाएं प्रतिदिन चल रही है। इसी रोस्टर में यानी कि उसी मेधा सूची में कुछ कॉलम है जिसमें लिखा हुआ है, अर्थात जिसमें अंकित है R F, E W S, दिव्यांग और स्वतंत्रता सेनानियों के पोता पोती नाती नतनी के लिए क्षैतिज आरक्षित पद यानी कि उसके समतुल्य क्षैतिज आरक्षित सीट, इसकी भी चर्चाएं की गई है, उसमें अंकित किया गया है। क्या आपको इस बात की जानकारी है कि यह जो शब्द है क्या है और किस प्रकार से यह आरक्षित पद उन अभ्यर्थियों को दिया जाता है? तो चलिए इसी को हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। तो अब हम लोग उन शब्दों को समझने के लिए यानी कि RF क्या है, EWS क्या है, क्षैतिज आरक्षण पद क्या है, उसको समझेंगे। और इसे समझने के लिए बोर्ड का हमें सहारा लेना होगा जिससे स्पष्टता हो जाएगी। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि RF क्या है। तो RF का यदि फुल फॉर्म किया जाए तो यह हो जाएगा reserve for female, S U R V E, reserve for female, यानी कि यह सीट रिजर्व मतलब आरक्षित और फीमेल मतलब महिला, महिला के लिए आरक्षित सीट हो चुकी है यह। तो आरक्षित सीट मीन्स हो गया कि चाहे वह महिला किसी भी कैटेगरी की हो, चाहे एससी हो, एसटी हो, ओबीसी हो, चाहे वह फिर EWS की महिला हो या तो फिर वह सामान्य कोटि यूआर की भी महिला हो, तो उसके लिए यह सीट सुरक्षित की गई है। अब इसके बाद EWS को समझते हैं। तो EWS का यदि फुल फॉर्म किया जाए तो इससे ही स्पष्टता हो जाएगी। इसे हो गया इकोनॉमिकली, इकोनॉमिकली और W से हो गया वीकर और S से हो गया sections, S E C T I O N S. तो इसका यदि हिंदी रूपांतरण करें तो आर्थिक रूप से कमज़ोर महिला। तो आर्थिक रूप से कमज़ोर महिला के अंतर्गत सामान्य रूप से जो सामान्य कोटि की महिला है उसको ही रखा गया है, या तो फिर सामान्य कोटि के पुरुष है उसको ही रखा गया है। और क्योंकि इधर जो देख रहे हैं आप S C, S T, O B C या जो भी कोटि है उसमें तो आरक्षण मिला ही है उन लोगों को, लेकिन ई डब यू आर यह जनरल कैटेगरी के लिए आरक्षित पद है EWS, और संभवतः टेन परसेंट दिया गया है इसमें।
अब चर्चा करते हैं कि दिव्यांग हेतु क्षैतिज आरक्षित पद, तो मुख्य रूप से क्षैतिज आरक्षित पद क्या है, इस पे हम लोग विशेष चर्चा करेंगे। सपोज कीजिए कि एक यहाँ पे एक पद लिए हैं मूक बधिर के लिए और बांका प्रखंड की बात कर रहे हैं, यह एक स्पेसिमेन है, माना हुआ रूप है। तो एक पद मूक बधिर के लिए है और वह कैंडिडेट बीसी के अंतर्गत है, बीसी कैटेगरी के अंतर्गत है, काउंसलिंग के लिए आ गया। तो अब हमको देखना है यहाँ पे कि बीसी में इसमें सीट है या नहीं है। तो देख रहे हैं कि बीसी में शून्य सीट है, तो ऐसी स्थिति में उस कैंडिडेट्स का, उस अभ्यर्थी का काउंसलिंग वहाँ पे नहीं होगा। और अब यह कैंडिडेट जो एक पद मूक बधिर के लिए है, यदि यह यूआर के अंतर्गत है, यानी कि सामान्य कोटि के अंतर्गत है, तो फिर इसको रोस्टर देखना है। तो इसमें एक सीट अंकित है, तो यह सीट इस जो दिव्यांग है उसके लिए चला जाएगा। थोड़ा और इसको स्पष्ट करना चाहते हैं कि यदि एक कैंडिडेट यूआर के अंतर्गत आ गया और फिर एक कैंडिडेट यूआर के अंतर्गत जो कि दिव्यांग है, क्या है, दिव्यांग है, तो ऐसी स्थिति में यह जो सीट है सबसे पहले प्राथमिकता होगी कि दिव्यांग अभ्यर्थी को दी जाए और यहाँ पर जो यह कैंडिडेट है इसकी काउंसलिंग नहीं होगी। अब आगे है स्वतंत्रता सेनानियों के लिए जो कि नाती नतनी पोता पोती जो क्षैतिज आरक्षित पद है उसमें एक पद निर्धारित किया गया है। सेम यही बात यहाँ पर भी होगी, दिव्यांग हेतु जो बात की गई वही बात स्वतंत्रता सेनानियों के लिए भी होगी। तो एक पद है और वह कैंडिडेट, वह कैंडिडेट सपोज कीजिए कि बीसी के अंतर्गत ही आया, तो जब बीसी के अंतर्गत आया वह कैंडिडेट और बीसी में यहाँ सीट की संख्या शून्य है तो उसका उस प्रखंड में काउंसलिंग नहीं किया जाएगा। और यह कैंडिडेट जो कि स्वतंत्रता सेनानी का है वह यदि कुछ दूसरे कैटेगरी में आता है, मान लीजिए कि वह बीसीएफ में आ गया, तो बीसीएफ में जब आएगा और इसके लिए दो सीट निर्धारित है, तो सबसे पहले प्राथमिकता होगी कि स्वतंत्रता सेनानी के जो भी नाती नतनी या तो फिर पोता पोती हो उसको वह सीट दिया जाएगा। तो आशा है कि यह छोटी सी जानकारी है लेकिन महत्वपूर्ण जानकारी है, आप लोगों को ज़रूर समझ में आ गई होगी, अच्छी लगी होगी यह video. Thanks for watching, good bye.